पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, मेल, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं।
Dear brothers and sisters in Christ and GCN,
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और GCNTV और मानवीन टीवी के श्रोताओं, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि जिस हद तक हम पवित्र आत्मा की अगुवाई के अनुसार चलते हैं और अपने हृदय का खतना करते हैं।
the most important thing is to what extent we follow the desires of the Holy Spirit and circumcise our
आप अपने आप को जांचें। आज जब आप इस संदेश को सुन रहे हैं,
and of last year and see
पिछले साल से लेकर आपने कितना ज़्यादा अपने हृदय का खतना किया है। वो जो पवित्र आत्मा की अगुवाई के अनुसार चलते हैं, वो बहुत जल्दी ही पवित्र आत्मा के फलों को उत्पन्न करते हैं।
those who follow the desires of the Holy Spirit will certainly bear the fruits of the Holy Spirit.
एक किसान गर्मियों या वसंत ऋतु में बीजों को बोता है और उसकी जुताई करता है और वो जब उसकी कटनी करती है
Joy in harvesting in fall or
तब वो उसका आनंद लेते हैं।
so how sad it is if they don't harvest.
यह कितना ज़्यादा दर्दनाक होगा अगर वो बोने के बाद भी और मेहनत करने के बाद कुछ कटनी ना काटें।
If you cultivated
अगर आप अपने हृदय को इस तरीके से जुताई करते हैं और और ज़्यादा फलों को इस साल में उत्पन्न करते हैं तो आप और ज़्यादा खुश होंगे, ठीक? लेकिन
but
क्या होगा अगर आप केवल उस भूसे को ही प्राप्त करें, अगर आपके पास कोई कटनी नहीं होगी
or if you had no harvest at all, you would be John 15 glorified by this.
तो आप खुश नहीं होंगे। यूहन्ना पंद्रह अध्याय उसका आठ पद कहता है, मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ, तभी तुम मेरे चेले ठहरोगे। मैं आशा करता हूँ कि आप मेहनत करके पवित्र आत्मा की अगुवाई के अनुसार चलेंगे और अपने हृदय को जोतेंगे ताकि सत्य का फल और आप पवित्र आत्मा के फलों को बहुतायत से प्राप्त करें।
I hope that you diligently follow the desires of the Holy Spirit in your heart and bear I pray in the name of the Lord this year you enjoy the joy of harvesting
मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप इस साल कटनी के और ज़्यादा फलों को प्राप्त करें और और ज़्यादा उस कटनी को प्राप्त करें ताकि आप और ज़्यादा उत्साह के साथ प्रभु का स्वागत करें जो बहुत जल्दी ही आएँगे।
and more harvest, and you will be courageously received.
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, यह पवित्र आत्मा के फलों का तीसरा सत्र है और इस संदेश में मैं आपको शांति के फल के बारे में बताऊंगा।
The third session of and I will talk about Romans 12 verse Possible so far as it depends on you, be at peace all men.
रोमियो बारह अध्याय उसका अठारह पद कहता है, जहां तक हो सके तुम अपने भरसक सब मनुष्य के साथ मेल मिलाप रखो।
If
अगर हो सके तो हर मनुष्य के साथ शांति बनाकर रखो।
be at peace with all.
It doesn't say you can this man, but
यह ऐसा नहीं कह रहा कि आपको इस मनुष्य के साथ शांति बनानी है, उसके साथ नहीं।
it surely tells you
निश्चित तौर से यह पद आपको बता रहा है कि आपको सब मनुष्यों के साथ शांति बनानी है।
all
और यह भी इब्रानियों उसका बारह अध्याय उसका चौदह पद कहता है, सबसे मेल मिलाप रखने और उस पवित्रता की खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि ना देखेगा, उसके बिना कोई भी प्रभु को ना देखेगा।
12 verse 14 says, with all men and the sanctification without which
वो व्यक्ति ऐसा कर सकता है।
can do it.
परमेश्वर की संतान जो उसमें विश्वास करते हैं उनको सभी के साथ शांति बनाकर रखनी चाहिए।
Pursue peace
अपने पति पत्नी के साथ, बच्चों के साथ, माता पिता,
children, parents,
मसीह में भाइयों और बहनों और सभी मनुष्यों के साथ। केवल उनके साथ नहीं जो हमसे प्रेम करते हैं, बल्कि उनके साथ भी जो हमसे नफरत करते हैं या फिर हमें कठिन समय देते हैं, उनके साथ भी शांति बनाकर रखें।
not only have peace with them. Even though we are believers, we still have
यहाँ तक कि हम विश्वासी हैं, अगर फिर भी हमारे पास घमंड है तो फिर हम शांति बनाकर नहीं रख सकते।
our ideas
अगर हम सोचें कि हमारे सोच विचार दूसरों से अच्छे हैं तो फिर हम दूसरे लोगों के विचारों को नकारते हैं और हम इस तरीके से अहंकारी बन जाते हैं।
we are
और यहाँ तक कि कोई ऐसा मामला है जो बहुत से लोगों की संख्या के द्वारा निर्धारित होगा, अगर वो हमारे लाभ के लिए नहीं है तो भी हम शिकायत करते हैं।
by the main complaining.
और यह भी जब हम दूसरे लोगों को हम उनकी केवल नकारात्मक चीज़ों की ओर देखते हैं और कुछ और मामले हम कुछ ऐसे शब्दों को बोलते हैं जो दूसरे लोगों की ज़रूरतों को नुकसान पहुंचाते हैं, और हो सकता है कि हम कुछ ऐसे नकारात्मक शब्द बोलें जो लोगों को एक दूसरे से अलग करते हैं।
Also, we are likely to see other matters, speak in words that mean speak negatively, causing people. When we are around, we may feel like or
जब हम ऐसे लोगों के साथ होते हैं तो हम ऐसा महसूस करते हैं कि हम पत्थरों से भरे हुए बिस्तर पर बैठे हैं और आसपास कोई शांति नहीं होती और मुसीबतें और परीक्षाएँ आती हैं जहाँ पर शांति को भंग करने वाले लोग होते हैं, चाहे यह कोई देश या कोई स्थान या कोई परिवार या कोई संगठन हो।
arise, family, or even blessing is
जो आशीषों का रास्ता है वो रुक जाता है और फिर समस्याएँ पैदा होती है जहाँ पर शांति भंग होती है।
very important to
विशेष तौर से कलीसिया में यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हम शांति को बनाकर रखें।
when
जो शांति है वो कभी भी भंग नहीं होनी चाहिए ताकि पिता परमेश्वर कार्य कर सके।
you are.
कोई मायने नहीं रखता कि आप कितनी विश्वास योग्यता के साथ कार्य करते हैं। अगर आप शांति को भंग करते हैं तो आपकी प्रशंसा नहीं हो सकती।
God cannot
परमेश्वर कार्य नहीं कर सकता जहाँ पर शांति भंग होती है। यह केवल एक ऐसा रास्ता है जहाँ हम शैतान को मौका देते हैं कि वो हम पर दोष लगाए, इसलिए हम आशीषें प्राप्त नहीं कर सकते और परमेश्वर को महिमा नहीं दे सकते। तब किस तरीके से हम शांति के फलों को उत्पन्न कर सकते हैं? सबसे पहले हमें परमेश्वर के साथ शांति बनाकर रखनी है।
many things, but
आपको बहुत सारी चीज़ों के साथ शांति बनाकर रखनी है, लेकिन सबसे पहले आपको परमेश्वर के साथ शांति बनानी है।
peace is the rest is useless.
The most
अगर परमेश्वर के साथ शांति भंग होती है तो सभी चीज़ें बेकार की हैं।
not have any wall of
सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ कि हम परमेश्वर के साथ शांति बनाकर रखें।
when
हमारे और परमेश्वर के बीच में कोई भी पापों की दीवार नहीं होनी चाहिए।
he couldn't see
जब आदम ने उस भले और बुरे वृक्ष के ज्ञान से उस फल को खाया तो वो परमेश्वर को नहीं देख पाया और उसने अपने आप को परमेश्वर से छिपाया।
he experienced
पाप करने से पहले आदम ने परमेश्वर के साथ बहुत ज़्यादा नज़दीकी संबंध और मित्रतापूर्वक संबंध को महसूस किया, लेकिन पाप करने के बाद वो उनसे दूर हो गया।
sinning,
इसका मतलब जो शांति थी परमेश्वर और आदम के बीच में वो टूट गई।
you have
जब आप सत्य के अनुसार चलते हैं, परमेश्वर के साथ शांति बनाते हैं, तो आप में साहस होता है।
to have without having any
अवश्य ही आपको परमेश्वर के साथ शांति बनाने के लिए आपको हर एक प्रकार की बुराई को दूर करना चाहिए। लेकिन यहाँ तक कि अगर अभी हम सिद्ध नहीं हैं तो भी हमारी परमेश्वर के साथ शांति बन सकती है।
yet. We
जितना ज़्यादा हम सत्य के अनुसार चलते हैं और जितना हमारा विश्वास होता है।
measure
अभी आप अचानक से एकदम आप शांति नहीं बना सकते, जिस तरीके से तीसरे और चौथे स्तर के लोग होते हैं। अगर आप अपने विश्वास के अनुसार सभी चीज़ों में शांति बनाने की कोशिश करें तो फिर आप सभी चीज़ों में शांति बना पाएँगी।
according to you can make peace. When we try
जब हम परमेश्वर के साथ शांति बनाने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले हमें सारी चीज़ें सत्य के अनुसार करनी चाहिए।
so when you
जब आप अपने माता-पिता का आदर करते हैं या फिर पति-पत्नी के बीच में, बाइबल कहती है कि आप प्रभु में उनका आदर करें।
or you know the Bible to respect
प्रभु में बाइबल कहती है कि किसी और चीज़ में नहीं जो सत्य नहीं है।
in the Lord not to as well. So
इसीलिए आदर, आज्ञा पालन करना, वो सभी चीज़ें सत्य के अनुसार हों। हमें दूसरे लोगों के साथ शांति बनाने के लिए परमेश्वर के साथ उस शांति को भंग नहीं करना। उदाहरण के लिए, क्या होगा अगर हम मूर्तियों के सामने झुके और प्रभु के दिन का उल्लंघन करें ताकि हम अपने अविश्वासी परिवार के साथ शांति को बनाकर रख सकें?
it may seem
हो सकता है कि ऐसा दिखे कि हम कुछ पलों के लिए अपने परिवार के साथ शांति बनाकर रख रहे हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा महानता के साथ परमेश्वर के साथ उस शांति को भंग करना है और पाप की दीवार को खड़ा करना है।
break how can
आप केवल अपने माता-पिता से शांति बनाने के लिए आप
you worshiping idols
किस तरीके से परमेश्वर के साथ उस शांति को भंग कर सकते हैं? यहाँ तक कि नए विश्वासियों के लिए भी इसकी अनुमति नहीं है।
to go to a uh, friend's wedding?
क्या होगा अगर आप विश्राम दिन का उल्लंघन करके अपने किसी दोस्त की शादी में जाएं?
Finally, trials and
ऐसा नहीं होना चाहिए। अंत में आपके जीवन में केवल परीक्षाएं और मुसीबतें आएंगी।
To have
मनुष्यों के साथ शांति बनाने के लिए हमें सबसे पहले परमेश्वर को खुश करना है।
we first have
ऐसा करने के द्वारा तब परमेश्वर हर चीजों में शांति को उत्पन्न करेंगे।
let God drive away
तब परमेश्वर दुष्शत्रु शैतान को दूर करेंगे और यहाँ तक कि बुरे लोगों का भी हृदय बदल जाएगा।
one change. It is just as written
यह बिल्कुल वैसा है जैसे नीति वचन सोलह अध्याय उसके सात पद में लिखा है, जब किसी का चाल चलन यहोवा को भाता है तब वह उसके शत्रुओं का भी उसे मेल कराता है।
the Lord. So to remember verse, persecuted by your husband or your
इसीलिए ध्यान रखें कि आप इस पद को याद रखें। अगर आपके पति के द्वारा या आपके माता-पिता के द्वारा आप पर सताव होता है तो यह कहता है, जब किसी का चाल चलन यहोवा को भाता है, यहाँ तक कि वो उनके शत्रुओं को भी उनसे शांति बनाने देता है, तो फिर क्यों आपको उस सताव को सहना है अपने पति के द्वारा या फिर अपने माता-पिता के द्वारा?
to the Lord to be do you by your
क्यों?
why
क्यों? क्यों आपको उस सताव को सहना है?
persecuted by them?
निश्चित तौर से कभी-कभार कुछ लोग बार-बार उस शांति को तोड़ते हैं अपनी बुराई के कारण, यहाँ तक कि हम अपना बेहतर करते हैं कि हम शांति को बनाकर रखें।
Of course, even though we
यहाँ तक कि स्थिति में अगर हम उनके साथ भलाई करें केवल सत्य के अनुसार, तो फिर परमेश्वर हमारे लिए कार्य करेगा।
but even in this it was
यह ऐसी स्थिति थी दाऊद और शाऊल के साथ। शाऊल ने दाऊद को मारने की कोशिश की, लेकिन दाऊद ने अंत तक शांति को बनाकर रखा। अंत में
God worked in a way
परमेश्वर ने कार्य किया ऐसे तरीके से कि परमेश्वर ने दाऊद को उसके भले कार्यों के लिए आशीषित किया।
his good deeds. So you can see
अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो शांति को भंग करते हैं वो नाश के मार्ग पर चले जाते हैं,
but those who
लेकिन जो शांति को बनाकर रखते हैं वो आशीषें प्राप्त करते हैं।
dear brothers and sisters, the fruit of peace, second,
प्रिय भाइयों और बहनों, दूसरा, हमें शांति को बनाने के लिए हमारा खुद के साथ शांति बनी होनी चाहिए।
with ourselves. To have peace with we also
अपने आप से शांति बनाने के लिए हमें हर एक प्रकार की बुराइयों को दूर करना है और पवित्र होना है।
if we
अगर हमारे पास हमारे हृदय में कुछ बुराई बची है तो फिर वो बुराई हर एक स्थिति के अनुसार बार-बार आएगी।
that evil agitate so no one
यहाँ तक कि ऐसा दिखता है कि जो शांति है वो भी बनी हुई है, लेकिन अगर स्थिति अलग होती है तो शांति भंग हो सकती है।
maintained now broken. If hatred, greed, and such come up from the heart, how
अगर गुस्सा, नफरत, ईर्ष्या, लालच, ये सभी चीज़ें ये सभी चीज़ें हृदय से आती हैं तो यह कितना ज़्यादा असुविधाजनक होगा।
so those who are receiving blessings
इसीलिए जो आशीषों को प्राप्त कर रहे हैं उनके हृदय में लालच नहीं होना चाहिए।
have greed. You should pray to God
आपको परमेश्वर से आशीषों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, लेकिन अपने लालच के अनुसार नहीं, ठीक?
of your own greed.
Also, if the heart of truth and the heart of untruth have in us, we will feel affliction.
और यह भी, अगर सत्य का हृदय और असत्य का हृदय उन दोनों के पास एक जैसी ताकत हो तो और ज़्यादा हमारे हृदय में असुविधा होती है, क्योंकि दो हृदय एक दूसरे के साथ लड़ाई कर रहे हैं।
Called himself a wretched man. Why is that?
प्रेरित पौलुस ने अपने आप को एक नीच व्यक्ति कहा। ऐसा क्यों है? क्योंकि दो चीजें वो एक दूसरे से आपस में लड़ रही हैं, सत्य और असत्य, वो दोनों ताकत में एक जैसी हैं और वो लगातार एक दूसरे के साथ लड़ाई कर रही हैं, तो यह स्वाभाविक है कि वह एक नीच व्यक्ति है।
And truth. They constantly you are a novice,
जब आप एक नए विश्वासी होते हैं तो आप अपनी इच्छा के अनुसार अपने मसीह जीवन को जीते हैं, इसलिए यह आपके लिए आसान है।
as so since the untruth is in your heart,
लेकिन जब असत्य आपके हृदय में ज़्यादा हो, अगर आप प्रभु के दिन का उल्लंघन करें, तो ऐसा हृदय जो पवित्र आत्मा की अगुवाई के अनुसार चलता है वो घुटने टेकेगा।
the heart just so you feel less
इसीलिए आप कम नीच महसूस करते हैं, क्योंकि
because you know
आप जानते हैं ऐसा हृदय जो पवित्र आत्मा की अगुवाई के अनुसार चलता है वो आसानी से धोखा खा जाएगा जब हम शरीर की इच्छा के अनुसार चलते हैं, ठीक?
easily heart that follows
इसीलिए आपको कम नीच महसूस होता है। लेकिन आपने सत्य के वचनों को सुना है और आप उस असत्य को दूर करना चाहते हैं।
truth and try to cast
अब वो दोनों ताकत में एक दूसरे के जैसे हैं।
they are
जब असत्य जो शरीर की इच्छा के अनुसार चलता है वो आपको धोखा देता है कि आप प्रभु के दिन को पवित्र ना माने क्योंकि आप थके हुए हो, लेकिन पवित्र आत्मा कहता है नहीं, आपको प्रभु के दिन को पवित्र रखना चाहिए।
when the untruth that follows tired the Holy Spirit says
आपको इस पर जय पानी है उत्सुक प्रार्थनाओं के साथ, वरना यह आपकी आदत बन जाएगा।
firm habit
आपको इस पर जय पानी है।
overcome it.
और प्रेरित पौलुस ने कहा, कितना ज्यादा नीच व्यक्ति हूं मैं।
Paul said, we too have trials in our hearts.
और यह हमारे साथ भी ऐसा ही है जब हमारे हृदय में बहुत सी मुसीबतें होती हैं, यदि हम निर्णय लें और उत्सुकता के साथ प्रार्थना करें
In heart.
तो हमारे हृदय में अंत में शांति होगी।
Once you overcome it,
जब एक बार आप इस पर जय प्राप्त कर लेते हैं, या दो बार या तीन बार, तो अगली बार यह आपके लिए और ज़्यादा आसान होगा कि आप जीत प्राप्त करें।
to overcome, and you become stronger and stronger.
और अगली बार आप और ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा ताकतवर बन जाते हैं।
Twice or three times.
जब एक बार आप युद्ध शुरू करते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, तो आप और ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं।
Napoleon and Genghis Khan, Genghis Khan was like that.
Napoleon वो भी इसी तरीके से था। इसलिए यदि हम सत्य के अनुसार चलते हैं तो अंत में हमारे हृदय में शांति होगी। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने परमेश्वर के साथ शांति बनाकर रखी है सत्य के अनुसार चलते हुए, लेकिन उनके हृदय में शांति नहीं है।
They are pursuing peace. That.
It's because of their self or wrong frameworks,
यह उनकी स्वयं की धार्मिकता और उनकी रूपरेखाओं के कारण है, जो उन्होंने अपने व्यवहार में बनाकर रखी है सत्य के अनुसार।
personality that they made. While listening to this message, ask yourself, how was your and how is it now?
इसलिए जब आप इस संदेश को सुनते हैं, अपने आप से पूछें कि पिछले सप्ताह में आपका हृदय कैसा था और अब कैसा है? क्या आपके हृदय में शांति है? क्या आपने हर एक स्थिति में धन्यवाद दिया? आप आनंदित हुए या आपने किसी के साथ शांति को भंग किया?
Someone troubled in your heart?
आपके हृदय में बहुत सी मुश्किलें होती हैं।
Feelings?
क्या आपके पास दूसरों के प्रति नफरत थी?
Then you broke peace.
अगर आपने ऐसा किया है तो आपने अपने आप से उस शांति को भंग किया है, क्योंकि आप परमेश्वर के साथ शांति में नहीं थे।
For example, there are who have, I mean,
उदाहरण के लिए, कुछ ऐसे लोग हैं, उनके पास शांति नहीं होती क्योंकि वो अपनी रूपरेखाओं के कारण बंधे होते हैं।
legalism.
उदाहरण के लिए अय्यूब, जब वो अपनी परीक्षाओं में पड़ा उससे पहले, ऐसे लोग मेहनत करके प्रार्थना करते हैं और परमेश्वर के वचनों के अनुसार चलने की कोशिश करते हैं,
Before he went, people pray hard for God. Instead,
लेकिन वो अपने प्रेम के साथ ऐसा नहीं करते।
out of fear of possible come practice the truth.
इसके बजाय वो घबराकर या फिर डर के कारण ताकि सजा ना आए, इसलिए वो करते हैं।
At some point you know, if they do not act
इसलिए कुछ हद तक अगर सत्य के अनुसार ना चले तो वो बहुत जल्दी दबाव महसूस करते हैं, यह सोचते हुए कि परमेश्वर उन्हें सजा देगा।
thinking
इसलिए यहाँ तक कि वो मेहनत करके सत्य के अनुसार चलते हैं तो कितना ज़्यादा उनके हृदय में दबाव होगा।
act in the truth, take place
इसका मतलब जो उनके हृदय में विश्वास की उन्नति है वो नहीं होगी।
if they have gloomy
यहाँ तक कि वो विश्वास योग्य दिखते हैं, उनके चमकते हुए चेहरे होते हैं, लेकिन उनके हृदय में शांति नहीं होती।
or self-righteousness.
वो मेहनत करते हैं अपनी स्वयं की धार्मिकता के कारण।
In this case, rather than having just deeds practice,
ऐसी स्थिति में वचनों के अनुसार कार्य करने या फिर उनका अभ्यास करने के बजाय उनको परमेश्वर के प्रेम का अनुभव करना है।
heartfelt, truly love God.
अगर आप सचमुच में परमेश्वर से प्रेम करते हैं, अगर आप सत्य के अनुसार जीने की कोशिश करते हैं, तो आपको फिर परमेश्वर से डरने की कोई जरूरत नहीं है।
You don't need God wants to give good things.
परमेश्वर प्रेम का परमेश्वर है। परमेश्वर आपको हमेशा भली वस्तुएँ देना चाहता है, खुशी और आशीषें देना चाहता है हर समय। अगर आप परमेश्वर से डरते हैं तो इसका मतलब है कि आपने कुछ गलत किया है। इस स्थिति में आपको पश्चाताप करना है और आपको निर्णय लेना है कि आप दोबारा से ऐसा नहीं करेंगे और आप अपने मार्ग से मुड़ जाएं, तो फिर परमेश्वर के साथ आप दोबारा से शांति बना सकते हैं। लेकिन अगर आप हर समय केवल इसी के बारे में ही सोचते हैं तो फिर आप अपने उस आनंद को खो देते हैं, आप आनंदित नहीं हो पाते, इसीलिए भूल जाएं।
All the time. Once you repent and turn back,
जब एक बार आप पश्चाताप करते हैं और मुड़ते हैं तो फिर भूल जाएं।
He will not remember as the east from the west.
परमेश्वर कहता है कि वो इन्हें याद नहीं रखेगा जितना ज़्यादा पूर्व से पश्चिम दूर है।
Even if you walk around the globe, it's infinite,
यह अनंत है, क्या नहीं है?
isn't it?
क्या ऐसा है? अगर आप किसी एक दिशा में जाएं,
If you go to one direction,
उदाहरण के लिए अगर हम पूर्व की ओर जाएं,
the east, the west is.
still far away, right?
तो फिर पश्चिम बहुत दूर है। इसीलिए परमेश्वर कहते हैं कि वो उन्हें याद नहीं रखेंगे।
He will not remember. Problem is you
लेकिन समस्या यह है कि आप पश्चाताप करें और उन मार्गों से अपना मन फिराएँ, लेकिन आप फिर भी इसे याद रखते हैं।
and
आप में से कुछ ऐसा सोचते हैं, मैंने पाप कर दिया, अब मैं कैसे सीनियर पास्टर जी को देखूँगा?
some of you see senior pastor. They can enjoy true peace to the
वो सच्ची शांति का अनुभव कर सकते हैं जिस हद तक वो अपने हृदय के साथ परमेश्वर से प्रेम करते हैं। वो परमेश्वर के प्रेम को महसूस करेंगे।
Let me give you another example.
मैं आपको एक और अलग उदाहरण देता हूँ।
There are some people who do not themselves because framework.
कुछ ऐसे लोग हैं जिनके हृदय में शांति नहीं होती क्योंकि जो उन्होंने पाप बीते समय में किए थे, अभी भी उनकी रूपरेखाएँ उनके पास हैं।
They try to be reasonable, but if they don't get results as they they blame themselves.
वो सतह के अनुसार चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने आशा की थी उसके अनुसार वो उस परिणाम को नहीं पाते, तो वो निरुत्साह हो जाते हैं और परमेश्वर के सामने शर्म महसूस करते हैं और वो अपनी ताकत को खो देते हैं और सोचते हैं कि मैं ऐसा क्यों हूँ।
They feel ashamed for God. Thinking why. They may also lose peace, fearing that you know, people might be disappointed in them, or that loving them.
और वो अपने हृदय की शांति को खो सकते हैं इस चीज़ से डरते हुए कि दूसरे लोग उनसे निरुत्साह होंगे और यह सोचते हुए कि दूसरे लोग उनसे प्रेम नहीं करेंगे।
People have to become spiritual children.
ऐसे लोगों को आत्मिक संतान बनना चाहिए।
Children very simple, believing
जो बच्चे होते हैं वो बहुत साधारण होते हैं और वो अपने माता-पिता के प्रेम में विश्वास करते हैं।
even though they do something wrong, they don't hide from They just go to their
यहाँ तक कि अगर वो कुछ गलत कर देते हैं तो वो अपने माता-पिता से कुछ भी छिपाते नहीं, वो केवल अपने माता-पिता के पास जाते हैं।
children say, I won't do this again.
अगर बच्चे कहते हैं मुझे क्षमा करो, मैं फिर से ऐसा नहीं करूँगा, तो एक मुस्कुराहट के साथ, यहाँ तक कि अगर माता-पिता भी अगर उनको डांटना चाहते हैं तो वो भी उनके सामने मुस्कुराते हैं।
Even if they wanted to scold their children, the parents may also just doesn't mean that you should just pay lip that you will doing wrong.
इसका मतलब यह नहीं कि आप केवल अपने होठों से कहें कि आप अगली बार अच्छा करेंगे और फिर भी आप गलत चीज़ों को करते हैं।
Truly want to turn away from wrongdoings and do
अगर आप सचमुच में उन गलत चीज़ों से मुड़ना चाहते हैं तो फिर परमेश्वर आपको नहीं त्यागेंगे।
you know, truly repent,
वो जो सचमुच में पश्चाताप करते हैं वो अपनी उस ताकत को नहीं खोएँगे अपने आप पर दोष लगाते हुए, और वो निरुत्साह नहीं होंगे कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे।
strength blaming on Of course, they may have to receive punishment
निश्चित तौर से न्याय के अनुसार उनको कुछ ना कुछ सजा को प्राप्त करना है और हो सकता है कुछ समय के लिए थोड़ी सी सजा हो।
they may temporarily be held If they are certain of God's love, then punishment can be received with joy and they don't have to be self-conscious of other people's eyes. Therefore,
इसीलिए सबसे पहले
we have to believe
हमें विश्वास करना है कि परमेश्वर सचमुच में हमसे प्रेम करते हैं और हमें सिद्ध बनाते हैं, और यहाँ तक कि अभी हम सिद्ध नहीं हैं।
He loves us.
ऐसा तब होगा जब हम वास्तव में बदलने की कोशिश करें।
So, the important thing
इसीलिए महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि आप विश्वास करें। अगर आप सोचते हैं कि मैंने पश्चाताप किया है और आप सोचते हैं कि मुझे अभी क्षमा नहीं मिली है, तो फिर परमेश्वर आपसे खुश नहीं होंगे।
I think I am not forgiven repent,
अगर आप वास्तव में पश्चाताप करते हैं और अपने मार्गों से मुड़ जाते हैं, तब आपको विश्वास करना है कि आपको क्षमा मिली है। तब आप उनसे विश्वास प्राप्त कर सकते हैं और उनको खुश कर सकते हैं, और यहाँ तक कि अगर आपके जीवन में परीक्षाएँ आएँ तो आप उन्हें ग्रहण कर सकते हैं।
for that.
और आपको भी परमेश्वर में विश्वास करना है कि वो आपको ऊँचा उठाएँगे जब आप परमेश्वर के सामने दीन बनेंगे।
We also have He will lift
हमें उदास नहीं होना है कि मैं दूसरों के द्वारा पहचान पाना चाहता हूँ।
We should not be nervous desiring to be acknowledged by others.
इसके बजाय हमें लगातार चलते जाना है और हमें सत्य के अनुसार कार्य करने हैं, एक सच्चा हृदय और सच्चे कार्य।
We have to keep on stirring up the deeds of truth with truthful hearts.
इस तरीके से हमारे हृदय में शांति हो सकती है और हम आत्मिक तौर से साहसी हो सकते हैं।
Peace with ourselves. Now, third, we have to have peace.
तीसरा, हमें सबके साथ शांति बनाने के लिए,
To have peace with everybody, above all, we must be able to sacrifice ourselves.
हमें सबके साथ शांति बनाने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप का बलिदान करना चाहिए।
Your sacrifice, you cannot
आपके बिना बलिदान के आप दूसरों के साथ शांति नहीं बना सकते।
don't sacrifice.
अगर आप बलिदान नहीं करते, अगर आप हर दिन नहीं मरते, तो आप दूसरों के साथ शांति नहीं बना सकते, ठीक?
Don't die daily. With all men. Why? Still have your ego.
आपके पास अभी भी घमंड होता है, स्वयं की धार्मिकता होती है और खुद के रूपरेखाएँ होती है, इसलिए आप दूसरों के साथ शांति नहीं बना सकते।
That's why. So to have peace with everybody, above all,
इसलिए सबके साथ शांति बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस योग्य होना चाहिए कि आप अपने आप का बलिदान करें।
sacrifice yourself. Not act or try to flatter
शांति बनाने के लिए आपको अनुचित व्यवहार नहीं करना चाहिए।
and boast of ourselves.
हमें अपने आप की शेखी नहीं मारनी चाहिए।
Heart.
हमें अपने पूरे हृदय के साथ अपने आप को दीन करना है और दूसरों को ऊँचा उठाना है।
We shouldn't be biased.
हमें स्वयं की शेखी नहीं मारनी चाहिए और उसी समय हम इस योग्य होने चाहिए कि हम दूसरे लोगों के विचारों को स्वीकार कर सकें।
Different ways that is, it is, if it is within the truth.
वो है, अगर वो सत्य में है तो।
We shouldn't think with the measure of our own faith, but
हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए जितना भी हमारा विश्वास का परिणाम है, लेकिन दूसरों के विश्वास के अनुसार।
even though our opinion is correct or better, follow others' opinion.
यहाँ तक कि हमारे विचार ठीक हो सकते हैं तो भी हमें दूसरों के विचारों का अनुसरण करना है जब तक कि वो असत्य ना हो।
To peace, we have to sacrifice ourselves
इस तरीके की शांति को पाने के लिए हमें अपने आप का बलिदान करना चाहिए, यहाँ तक कि खुद का बलिदान करने के बिंदु तक।
Next, to have peace with everybody, we must not insist on our own self-righteousness.
दूसरा, सभी के साथ शांति बनाने के लिए हमें अपने स्वयं की धार्मिकता और रूपरेखाओं को दूसरों पर नहीं थोपना चाहिए।
Each person has different personalities, are raised in each one has different education and measures of faith.
हर एक लोगों के पास उनका अलग-अलग व्यवहार होता है, जिस तरीके से वो एक अलग-अलग वातावरण में पैदा हुए, हर एक ने अलग-अलग शिक्षा प्राप्त की और हर एक का विश्वास का परिणाम अलग-अलग है।
Each one has a different standard of judging what is considered right or wrong and
अगर हर एक का न्याय करने का तरीका अलग-अलग होता है, क्या अच्छा है क्या बुरा है।
Tom may think it is right, but Jerry may think it is wrong.
टॉम सोच सकता है कि यह सही है, लेकिन जेरी सोच सकता है कि यह गलत है।
People all have their own self-righteousness and
लोगों के पास स्वयं की धार्मिकता और उनकी रूपरेखाएँ होती हैं।
even the thing you learned at school as may be wrong.
यहाँ तक कि ऐसी चीज़ें जो आपने स्कूल में सीखी हैं, जो सही हैं, वो भी गलत हो सकती हैं।
You learned at school may not be true.
क्यों? क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ जो आपने विद्यालय में सीखी है, हो सकता है कि वो सत्य हो।
What is the truth then? 1 plus 1 makes 2.
उनमें सत्य क्या है? एक और एक मिलकर दो होते हैं। इस तरीके की चीज़ें सही हो सकती हैं जो कभी नहीं बदलेंगे, ठीक?
But there are many theories
लेकिन ऐसी बहुत सारी थ्योरी हैं जो आपने स्कूल से सीखी है कि वो सही है, लेकिन उनमें से कुछ ऐसी सिद्ध की गई हैं जो कि ठीक नहीं है।
truth, not I think I told you before. I learned
मैं सोचता हूँ कि मैंने आपको पहले बताया है।
200 million stars in elementary.
मैंने सीखा है कि 200 मिलियन तारे आसमान में हैं जब मैं एक प्राथमिक विद्यालय में था।
As the science Has developed, the number has been increased dramatically.
जिस तरीके से विज्ञान का विकास हुआ तो जो उनकी संख्या थी वो बढ़ गई।
As you can see, the theory we learn can change.
जिस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरीके की थ्योरी जो हमने सीखी है वो भी बदल सकती है।
So let's talk about between husband and wife.
इसलिए आइए हम पति और पत्नी के बारे में बात करें।
The husband wants the house to be always maintained wife doesn't do that.
उदाहरण के लिए, अगर पति चाहता है कि उनका घर हमेशा साफ रहे, लेकिन पत्नी वो ऐसा नहीं करती।
Well, usually wives organize and husbands leave things messy In this case,
<laughs> पत्नी अपने घर को अच्छे से रखती है, लेकिन पति चीज़ों को इधर-उधर कर देते हैं। लेकिन यह स्थिति इसके विपरीत है।
when this husband puts something in
जब यह पति किसी चीज़ को एक स्थान पर रखता है, उसकी पत्नी उस चीज़ को किसी दूसरी जगह पर रख देती है।
his wife puts in some other somewhere else. As the husband makes all things well organized, his wife messy.
जिस तरीके से पति ने हर चीज़ों को अच्छे से रखा, उसकी पत्नी ने उन चीज़ों को किसी दूसरी जगह पर रख दिया।
So the husband knows who touched what.
इसीलिए पति जानता है कि किसने उन चीज़ों को छुआ।
Since he knows,
इसलिए जब वो जानता है,
he knows what he touches.
वो जानता है कि उसने किन चीज़ों को छुआ था।
If this is the case between husband and wife,
लेकिन अगर ऐसी स्थिति है पति और पत्नी के बीच में, तो फिर पति और पत्नी का जीवन अलग हो सकता है।
now
अब कौन बदला?
that is the one who doesn't organize.
वो जिसने चीज़ों को सही से नहीं रखा।
If a husband organizes well, his wife should change.
अगर पति चीज़ों को अच्छे से रखता है तो उसकी पत्नी को बदलना चाहिए।
If a wife does the job well, her husband.
अगर पत्नी अच्छे से काम करती है तो उनके पति को बदलना चाहिए।
If a wife organizes things and her husband makes it messy, she becomes troubled.
अगर पत्नी चीज़ों को सही से रखती है, अगर उसका पति उन चीज़ों को इधर-उधर रखता है तो उनके हृदय में थोड़ा सा दुख होगा।
A wife can ask her husband to organize things, but he doesn't change.
इसलिए पत्नी अपने पति से कह सकती है कि वो चीज़ों को ठीक से रखे, लेकिन वो नहीं सुनता।
He doesn't listen. She asks him for one, two, or three years, but still he doesn't change.
वो उनसे कहती है एक बार, दो बार, तीन बार, लेकिन वो फिर भी नहीं बदला।
Then she feels troubled in her heart.
इसलिए वो अपने हृदय में थोड़ा सा दुख महसूस करती है।
She feels troubled because she has to keep on asking.
वो अपने जीवन में थोड़ी मुसीबत महसूस करती है क्योंकि वो लगातार उनसे कहती है, लेकिन वो फिर भी वैसा नहीं करते।
But he also feels troubled because she has to listen to her all the time.
उसे अपनी पत्नी की बातों को सुनना चाहिए।
So even this trivial thing can make conflict arise between them.
यहाँ तक कि ऐसी परिस्थिति में उनके बीच में झगड़ा हो सकता है।
Well, do you think this is the only the matter?
क्या आप सोचते हैं कि यही केवल एक मामला है?
There must be more, right?
और भी बहुत से मामले हैं।
Depending on how they are taught from their parents,
यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपको किस तरीके से आपके माता-पिता ने सिखाया है।
their behavior can change like that.
उनका व्यवहार इस तरीके से बदल सकता है।
If they grow up under a well-educated and good parents, they learn from their parents and grow up well.
अगर वो अच्छे से बढ़े और उन्होंने अच्छी शिक्षा प्राप्त की है तो वो फिर अपने माता-पिता से अच्छे से सीख सकते हैं और अच्छे तरीके से बढ़ सकते हैं।
Then, when a man and woman meet, they don't need to care for this kind of first.
तब पति और पत्नी जब वो मिलते हैं
But later, after they got married,
तब वो इस बात की चिंता नहीं करते और बाद में जब उनकी शादी होती है
they come to know all this.
वो इन सभी चीज़ों को जानने पाते हैं और तब उनके जीवन में थोड़ी सी मुसीबतें और झगड़े होते हैं उनके हृदय में।
They come to have trouble and conflict in their heart.
The husband bears with it with love in the beginning and does the cleaning himself.
शुरू में प्रेम के साथ पति इन चीज़ों को सह सकता है और अपने आप सफ़ाई कर सकता है, लेकिन जिस तरीके से समय बीतता है, वो चिड़चिड़ा होने लगता है।
But as years goes on, he begins to think his wife didn't get home education and wonders why she cannot do something so simple and proper.
वो इस तरीके से सोचना शुरू करता है कि उसकी पत्नी ने ठीक से घर की शिक्षा प्राप्त नहीं की। वो हैरान होता है कि क्यों उसकी पत्नी उन चीज़ों को नहीं कर पा रही जो बहुत आसान है।
He asks her for years, but she doesn't change.
वो उनसे सालों से ऐसा पूछता है, लेकिन वो नहीं बदलती।
It means she doesn't listen to him, right?
इसका मतलब है कि उसने उनकी बातों को नहीं सुना, ठीक?
He believes when her husband advises her many times, she's supposed to change even though she never used to do it.
वह विश्वास करता है कि जब उसका पति उनको सलाह देता है, वो बदलने की कोशिश करती है, यहाँ तक कि पहले उन्होंने कभी भी उन कार्यों को नहीं किया और वो उन चीज़ों को पसंद नहीं करती।
So he doesn't like the fact that she doesn't listen to him. A wife begs to her husband to quit gambling.
पत्नी अपने पति से कहती है कि वो जुआ खेलना छोड़ दे।
Please think about this family and children
कृपया करके आप इस परिवार के बारे में और आप इन बच्चों के बारे में सोचें, आप जुआ खेलना छोड़ दें।
have to go to college.
बच्चों को कॉलेज में जाना है।
How are you going to manage all of them?
किस तरीके से आप इन सभी चीज़ों को संभालेंगे?
You cannot go on like
आपको ऐसे नहीं करना चाहिए।
and you cannot manage your life like this.
आप अपने जीवन को इस तरीके से नहीं चला सकते। कृपया करके आप इसे छोड़ दें। लेकिन वो ऐसा नहीं करता।
He plays gambling until he loses.
वो जुआ खेलता है जब तक कि वो सभी चीज़ों को नहीं खो देता।
An example like this breaks peace.
एक उदाहरण, यहाँ पर घर में शांति भंग होती है।
When someone speaks right, even if it is your children who speaks, you should pay
जब कोई ठीक तरीके से बोलता है, यहाँ तक कि अगर आपके बच्चे हैं जो आपको कहते हैं, तो आपको उनकी बातों को मानना है।
you should pay your attention to them.
आपको उनकी बातों पर ध्यान देना है, आपको उनकी बातों को सुनना है और उनका आज्ञा पालन करना है, तब शांति भंग नहीं होगी,
Otherwise, the peace will be broken.
वरना इसके अलावा शांति भंग हो जाएगी।
But on the other hand, the wife has something to say as well.
लेकिन दूसरे शब्दों में अगर पत्नी कुछ कहती है,
She feels disappointed by her husband.
वो निरुत्साह महसूस करती है अपने पति के द्वारा यह सोचते हुए कि मैं बस केवल सफाई करने के लिए नहीं हूँ।
I'm not living just besides, sometimes I cannot do the cleaning.
अगर कभी-कभार मैं सफाई नहीं कर पाती अपने आप से, तो उनको अपने आप करना चाहिए।
Do it by himself. If the husband is gentle and good, he will say,
अगर एक पति दीन है तो वो कहेगा, ठीक है, मैं इसे करूँगा आपसे।
but if he
लेकिन अगर वो ऐसा नहीं है तो यह बिल्कुल वैसा होगा कि जलती आग में हम तेल को डालें।
it is pouring burning fire. She thinks, why does he complain about it so much?
अगर आप सोचते हैं कि यह क्यों इतना ज़्यादा शिकायत कर रहे हैं, यह सचमुच में सकरे मन का है।
He is really narrow-minded. He was willing to do anything for me before.
यह ऐसा दिखता है कि यह अपनी इच्छा से मेरे लिए सब कुछ करेंगे, लेकिन अब यह शिकायत करते हैं इन सभी मामलों में।
And now he complains over such trivial matters. He is even talking About my family education.
अब यहाँ तक कि यह मेरे परिवार की शिक्षा के बारे में भी बोल रहे हैं।
Peace can be established only when they think
शांति स्थापित हो सकती है केवल जब वो दूसरों की ओर से सोचें और दूसरों की सेवा करें और अपने बारे में ना सोचें।
to serve. I mean, not thinking. Jesus told them that when we give our offerings to God, if we have something against one of our brothers,
यीशु ने उनसे कहा, जब हम अपनी भेंटों को देते हैं, अगर हमारे पास कुछ ऐसा है कि अगर हम अपने किसी भाई के विरोध में हैं तो हमें जाकर सबसे पहले उसके साथ सम्मति करनी है।
reconcile to him and come back. The offerings can be accepted by God only when it is given after reconciliation.
हमारी भेंट तभी परमेश्वर स्वीकार कर सकते हैं जब केवल अपने भाई से सम्मति करने के बाद हम दें।
Those who have peace with God and with themselves will not break peace with others.
जिनका परमेश्वर के साथ शांति स्थापित होती है और जो दूसरों के साथ शांति भंग नहीं करते, वो झगड़ा नहीं करेंगे क्योंकि वो पहले से ही अपने लालच, अपने अहंकार, घमंड, स्वयं की धार्मिकता और रूपरेखाओं को वो पहले से ही दूर कर चुके हैं।
They wouldn't quarrel with anybody. Have already cast away their greed, arrogance, malice, and self-righteousness. Even when others are evil and they cause
यहाँ तक कि अगर कोई दूसरे बुरे लोग उनके लिए समस्याएँ पैदा करें तो ये लोग अपने आप का बलिदान करेंगे और अंत में उनके साथ भी उस शांति को स्थापित करेंगे।
people would sacrifice themselves to church members here often tell me the following.
यहाँ पर सभी चर्च विश्वासियों ने अक्सर मुझे इस तरीके की गवाहियों को बताया है।
When your sales in your company increase blessing, and you are loved by
जब आपकी कंपनी में आपकी सैलरी बढ़ती है परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा और आपके डायरेक्टर आपसे प्रेम करते हैं, तो हो सकता है कि आपके सहकर्मी आपसे जलन रखें और यहाँ तक कि आप तब भी उनको अनदेखा नहीं करेंगे यह सोचते हुए कि वो बुरे हैं।
your colleagues be jealous of you. Even then, you don't just ignore them thinking they are evil, but you can, even though you didn't do anything wrong, how the heart of the
यहाँ तक कि आपने कुछ भी गलत नहीं किया, आप ऐसा सोचने की कोशिश करेंगे जो कि दूसरों की ओर से है। आप और ज़्यादा दीनता के साथ उनकी सेवा करेंगे और आप अपना उत्तम करेंगे और अंत में
they are also moved in their hearts.
उनका हृदय भी बदल जाएगा और आपके साथ वो शांति स्थापित करेंगे और वो भी आपसे प्रेम करेंगे।
So our members are loved and respected co-workers and colleagues.
इसलिए हमारे सदस्य अपने सहकर्मियों के साथ उनका आदर होता है और उनसे प्रेम किए जाते हैं।
When you overcome with goodness as like this,
जब आप भलाई के साथ इन सभी चीज़ों को जीतते हैं तो यहाँ तक कि आप और ज़्यादा महान आशीषों को प्राप्त करते हैं।
they are promoted easily and quickly.
उनका पद ऊँचा होता है बहुत जल्दी।
They are at peace with all others.
वो दूसरों के साथ शांति स्थापित करते हैं और वो दूसरों की सेवा करते हैं और वो अच्छे तरीके से आज्ञा पालन करते हैं।
And they serve others and they obey well. So don't you think people want to promote such people?
इसीलिए क्या आप यह नहीं सोचते कि ऐसे लोगों को वो और ज़्यादा ऊँचा पद नहीं देना चाहेंगे?
But during the process of accomplishing peace, you can realize a couple of things.
शांति को स्थापित करने की इस प्रक्रिया में हम कुछ चीज़ों को महसूस कर सकते हैं।
If it seems that the other person breaks peace with you, even though you don't have any hard feelings, you have to check whether it is really
सबसे पहले अगर ऐसा दिखता है कि दूसरे लोग उस शांति को भंग कर रहे हैं, यहाँ तक कि आपके हृदय में कोई बुरी भावना नहीं है, आपको सबसे पहले जांचना है कि क्या वास्तव में दूसरे लोगों की गलती है या नहीं।
you do things to keep from reason,
कभी-कभार आप ऐसी चीज़ें करते हैं कि वहाँ पर शांति भंग होती है, लेकिन आप उनको महसूस नहीं करते।
but you don't because of words or inconsiderate act, you may unknowingly hurt the those people.
शब्दों के कारण या फिर ऐसे कार्य आप दूसरे लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, लेकिन बस आप अपने आप से केवल सोचते हैं कि आपके पास कोई भी गलत भावना नहीं है, तो फिर शांति को नहीं बना सकते।
But if you just think from your standpoint, you don't have any hard feelings against them, be made.
You can neither realize a fault
आप यहाँ तक कि आप अपनी गलती को महसूस नहीं करते और फिर ना ही आप अपने आप को बदल सकते।
You should be able to discern whether you are
आपको जांचना चाहिए कि क्या आप वास्तव में दूसरों के सामने ऐसे हैं कि आप शांति को स्थापित करते हैं।
Also, sometimes those who are in positions
और यह भी कभी कभार जो ऊँचे पद पर हैं, वो ऐसा सोच सकते हैं कि उनके पास शांति है, लेकिन उनके सहकर्मी वो कुछ मुश्किलों में होते हैं।
difficulty, but their feelings.
वो अपने हृदय को नहीं खोलते, लेकिन उनकी भावनाओं पर ठेस पहुँचता है। इसी तरीके से हमारे सहकर्मियों में भी हो सकता है। और दूसरी चीज़ आपको इस बारे में सोचना चाहिए कि जब आप शांति को स्थापित करते हैं, वहाँ पर सच्ची शांति होनी चाहिए अपने पूरे हृदय के साथ।
Another thing you should true peace within even those who do not have
यहाँ तक कि कुछ ऐसे लोग जिनका परमेश्वर के साथ शांति नहीं है और अपने आप में शांति नहीं है, कुछ हद तक उनका लोगों के साथ शांति बन सकती है।
other people. If you listen to the holiness gospel in this church,
इसके बजाय जब आपने इस कलीसिया में बहुत सालों से उस सुसमाचार के प्रचार को सुना और आपने कुछ शब्दों को अपने हृदय में रखा, तो आप में से कुछ भी तब भी आप शांति को तोड़ सकते हैं।
openly break because you learned and heard so many times
इससे बढ़कर क्योंकि आपने बहुत सारी चीज़ों को सुना और सीखा है कि आपको शांति को नहीं तोड़ना चाहिए जब आप परमेश्वर के कार्यों को करते हैं।
even though you have
आपको दूसरे लोगों के साथ झगड़ा नहीं करना अगर दूसरों की सोच विचार अलग है तो भी हम यह नहीं कह सकते कि आपने उस शांति के फल को पैदा कर लिया क्योंकि आपने बुराई नहीं की।
borne the fruit of the fruit of the Holy Spirit in the heart,
पवित्र आत्मा का फल जो हृदय में पैदा होता है वो अंदर होता है, बाहर नहीं।
only on for example, if the other person does not serve you or you feel you feel you may not express it.
उदाहरण के लिए यदि कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो आपकी सेवा नहीं करता और आपको पहचानता नहीं, तो आपके हृदय में असुविधा होती है, लेकिन आप अपने व्यवहार में इसे नहीं दिखाते।
You may think, I have a little more.
आप सोच सकते हैं कि मैं बस इसे अपने व्यवहार में नहीं दिखाऊँगा।
But let's suppose the same
आइए अगर हम कहें कि ऐसी ही चीज़ दोबारा होती है तो आप इन सभी भावनाओं को इकट्ठा करते हैं।
accumulate. You cannot directly express
आप इस नाराज़गी को सीधे तौर पर नहीं दिखाते क्योंकि आप यह सोचते हैं कि इससे आपका घमंड टूटेगा और हो सकता है कि किसी दूसरे तरीके से आप दूसरे व्यक्ति पर दोष लगाते हैं और कहीं ना कहीं आप ऐसा महसूस कराते हैं कि आपको ठेस पहुँचा है और आप दूसरों को समझने में आपके पास शांति नहीं होती।
You might indirectly you may reveal your sense of being sometimes in your understanding. You just close your mouth, fearing that
आप सोचते हैं कि आपका झगड़ा हो जाएगा।
you just stop talking to that person
आप बस केवल उस दूसरे व्यक्ति से बात करना बंद कर देते हैं, यह सोचते हुए कि वो बहुत ज़्यादा बुरा है, वो बहुत ज़्यादा स्वार्थी है, मैं उसके साथ बात नहीं कर सकता।
is evil.
इस तरीके से आप बाहर से उस शांति को भंग नहीं करते, लेकिन आपके पास अंदर उस व्यक्ति के प्रति अच्छी भावना नहीं होती।
You don't break peace outwardly, but don't have good feelings person. You cannot agree with his opinions, and you may feel you don't want
आप उनके विचारों के साथ सहमत नहीं हो सकते और आप ऐसा महसूस करते हैं कि आप उनके साथ नहीं रहना चाहते, और हो सकता है कि दूसरों से बात करते समय आप दूसरों के बारे में शिकायत करें।
by talking to you mention your you know uncomfortable, saying
आप अपनी उस नाराज़गी को दूसरों के साथ बात करते हुए आप उन्हें दर्शा सकते हैं कि वो वास्तव में बुरा है, उसने यह किया जो नहीं समझा जा सकता।
but acting in with him.
अगर आप भलाई के साथ करें तो आप आनंद हो सकते हैं।
Peace in this way
निश्चित तौर से यह अच्छा होगा कि आप किसी भी रूप में उस शांति को ना तोड़ें, लेकिन आपके पास सच्ची शांति होने के लिए आपको दूसरों की सेवा करनी है अपने पूरे हृदय के साथ।
peace with
आपको सभी लोगों के साथ शांति में रहना चाहिए अपने पूरे हृदय के साथ, और यही एक सच्ची शांति है। आपको अपनी उन भावनाओं को जो आपको नाराजगी होती है उनको दबाना नहीं चाहिए, लेकिन आपको अपनी इच्छा के साथ दूसरों की सेवा करनी चाहिए। आपको ऐसा नहीं करना कि आप अंदर से तो देखकर उनका न्याय कर रहे हैं, लेकिन बाहर से सिर्फ एक मुस्कुराहट दे रहे हैं।
You have to understand others from their point.
आपको दूसरों को समझना है उनके दृष्टिकोण के अनुसार।
Only then can the Holy Spirit work.
केवल तभी पवित्र आत्मा कार्य कर सकता है।
Even while they were seeking wrong, remove their heart.
यहाँ तक कि जब वो अपने ही लाभ को देखते हैं तो उनका हृदय बदला जा सकता है और वो भी बदल सकते हैं।
When each person involved has shortcomings, they can each assume eventually they can be able.
जब हर एक लोगों के पास कुछ ना कुछ कमियाँ होती हैं तो वो एक दूसरे को समझ सकते हैं और बिना दोष लगाए वो उस शांति को स्थापित कर सकते हैं।
The brothers and sisters, those who have peace
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, वो जो परमेश्वर के साथ शांति बनाते हैं, अपने आप में और दूसरों के साथ शांति बनाकर रखते हैं, उनके पास अधिकार होता है ताकि वो अंधकार को दूर करें।
everyone
इसलिए वो हर एक चीज़ों में शांति को स्थापित कर सकते हैं।
As written in Matthew 5, verse 9, blessed are the for they shall be called sons of God.
जिस तरीके से मत्ती पाँच अध्याय उसके नौ पद में लिखा है, धन्य है वे जो मेल कराने वाले हैं, क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएँगे।
Have the authority of
उनके पास परमेश्वर के पुत्र कहलाने का अधिकार है।
the authority. So, you are recognized as a child of God.
इसलिए यदि आप परमेश्वर के संतान के रूप में पहचाने जाते हैं तो फिर आपके पास ऐसा अधिकार होगा।
Authority. Pursue holiness and
अगर आप पवित्रता का अनुसरण करते हैं और सभी लोगों के साथ शांति बनाकर रखते हैं तो आप पवित्र जन होंगे और आप आत्मा के जन होंगे।
you are already a man. How can you not follow by authority?
तो किस तरीके से आप उस अधिकार का अनुसरण नहीं करेंगे?
Now, you are recognized as a child of God.
अब आप एक परमेश्वर की संतान के रूप में पहचाने गए हैं, तो फिर किस तरीके से आपके साथ व्यवहार किया जाएगा?
How can you be treated? Satan touch you?
कैसे शत्रु शैतान आपको छू सकते हैं? मजबूत स्वर्गदूत आपको सुरक्षा देंगे और परमेश्वर भी अपनी धधकती हुई आंखों के साथ आपको सुरक्षा देंगे।
So who are the children of God?
इसलिए कौन परमेश्वर की संतान है?
Children of
आप सभी परमेश्वर की संतान हैं, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे हैं जिन्हें परमेश्वर पहचानते हैं।
children that God truly recognized, who have come into the
वो वो संतान है जो आत्मा में आ गई हैं।
They are recognized as
वो परमेश्वर की संतान के रूप में पहचाने गए हैं।
children authority.
ऐसे संतान वो उस अधिकार का अनुसरण करते हैं और परमेश्वर वास्तव में उनको सुरक्षा देते हैं।
Truly protects them. For example, if you are a church, you help the believers
उदाहरण के लिए, अगर आप अपनी कलीसिया में लीडर हैं तो आप अपने विश्वासियों की मदद कर सकते हैं ताकि आप शांति के फल को पैदा कर सकें।
the word of truth, authority and power,
आप उस अधिकार के साथ उनको परमेश्वर के वचनों के अनुसार भोजन दे सकते हैं ताकि वो पापों से मुड़ जाएं और अपनी स्वयं की धार्मिकता और रूपरेखाओं को तोड़ दें।
and break down their When the synagogues of Satan are
यहूदियों के प्रार्थना करने के स्थान पर यदि शैतान के द्वारा कोई कार्य हो तो लोग एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, लेकिन आप उन्हें परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा दूर कर सकते हैं।
and
इस तरीके से आप उन लोगों में भी उस शांति को स्थापित कर सकते हैं।
can cause to be made among different people in Christ.
इसलिए मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, यूहन्ना बारह अध्याय उसका चौबीस पद कहता है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जब तक गेहूँ का दाना भूमि में पड़कर मर नहीं जाता, वह अकेला रहता है, परंतु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है।
John 12, verse 24 says, Truly, truly, I Jesus sanctified himself and
यीशु ने अपने आप को पवित्र किया और एक गेहूँ के दाने की तरह मर गए और उन्होंने बहुत से फलों को पैदा किया।
he forgave the sins
उन्होंने बहुत से मरती हुई आत्माओं के पापों को क्षमा किया और उनकी परमेश्वर के साथ शांति बनाने में मदद की।
have peace with God. Sin is making
इसलिए पाप की दीवारों को तोड़ना तो परमेश्वर के साथ शांति बनाना है, ठीक?
in order to make us
इसके कारण हमारे परमेश्वर के साथ शांति के संबंध को स्थापित करने के लिए हमारे प्रभु ने उस शांति की भेंट को दिया।
became
इसलिए सच्ची शांति को स्थापित करने के लिए परमेश्वर और हमारे बीच में हमारे प्रभु ने उस क्रूस को लिया ताकि वो हमें पापों से छुड़ा सके। जो पाप है वो शांति को तोड़ते हैं, इसलिए हमें पापों से छुड़ाने के लिए और हमारे और परमेश्वर के बीच में शांति स्थापित करने के लिए ताकि हम परमेश्वर को अब्बा पिता कहकर पुकारने पाएं।
by redeeming us As a result,
और परिणाम के तौर पर प्रभु राजाओं का राजा और प्रभु का प्रभु बना और उन्होंने बहुत ज़्यादा बड़ी महिमा को पाया।
the King of Kings, if we sanctify ourselves,
अगर हम अपने आप को पवित्र करते हैं, मरते हैं और दूसरों के लाभ को देखते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि हमें नुकसान होगा।
we can gain abundant harvest.
हम बहुतायत से उस कटनी को काट सकते हैं जब केवल हम दूसरों के लिए बलिदान करते हैं, तब नहीं जब हम खुद का ही लाभ देखते हैं। परमेश्वर पिता हमसे चाहते हैं कि हम बलिदान करें और उस गेहूँ के दाने की तरह मर जाएँ ताकि हम बहुतायत से फलों को पैदा करें, जिस तरीके से यीशु ने किया।
Lead numerous souls.
वो बहुत सी आत्माओं को परमेश्वर की ओर अगुवाई करना चाहते थे और वो चाहते थे कि वो परमेश्वर की संतान के रूप में पहचाने जाएँ।
I hope
मैं आशा करता हूँ कि आप जल्दी ही उस सत्य के हृदय को अपनाएँगे जो अपनी मर्जी से दूसरों की सेवा करे और हर एक चीज़ों में शांति के फलों को पैदा करे।
may you enjoy the spiritual authority.
होने पाए आप उस आत्मिक अधिकार का अनुसरण करें परमेश्वर की सच्ची संतान होने के नाते और वो कीमती संतान बने स्वर्ग के राज्य में प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ।